Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. आज हम बनाने जा रहे हैं देसी स्टाइल macroni. ये बहुत ही टेस्टी और बहुत डिलीशियस बनी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और वीडियो को पूरा देखें। अब हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। हम एक पैन में वन लीटर वाटर लेंगे। अब इसमें हम वन टीस्पून ऑयल डाल देंगे। जब वाटर बॉयल होने लगे तब हम इसमें one point five cup macaroni डालेंगे और इसमें हम सॉल्ट डाल देंगे। फ्लेम को मीडियम टू लो रखेंगे। बीच बीच में चलाते हुए हम इसे टेन मिनट्स तक बॉईल करेंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है, नाइन्टी परसेंट ही कुक करना है। अब macroni बहुत ही अच्छी तरह से पक गई। अब हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और हम एक पैन के ऊपर एक स्ट्रेनर रखेंगे और macroni डालेंगे। macroni डालने के बाद ऊपर से हम वन ग्लास ठंडा पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद इसे अच्छी तरह से एक स्पैचुला या फिर अगर ठंडा हो जाए तो हाथों की हेल्प से मिक्स कर लेंगे और हम वन टीस्पून ऑयल पूरे macroni में फैला देंगे। ऐसा करने से macroni बहुत ही अलग अलग रहती है और स्टिकी भी नहीं रहती है। अब हम इसे साइड में रख देंगे और एक कढ़ाई में हम लगभग वन टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। जब ऑयल गर्म हो जाए तब हम इसमें कटी हुई हरी मिर्च और कटे हुए लहसुन डालेंगे। अब इसे हम फ्राई करेंगे। आप चाहें तो जिंजर भी ग्रेट करके डाल सकते हैं। जब ये फ्राई हो जाए तब हम इसमें कटी हुई प्याज डालेंगे। हमने लगभग वन कप प्याज ली है। हमने प्याज को छोटे पीसेस में कट किया है। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी शेप्स में कट कर सकते हैं। प्याज को एक बार मिक्स करेंगे और तुरंत ही हम कटी हुई शिमला मिर्च डालेंगे। अब इन सभी को हम हल्का सा फ्राई करेंगे, लगभग वन मिनट। प्याज शिमला मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। एक मिनट फ्राई होने के बाद हम इसमें one by four teaspoon red chilli powder, half teaspoon turmeric powder, हल्दी। अब इसमें हम oregano डालेंगे। अब हम बिल्कुल थोड़ा सा one by fourth teaspoon black pepper powder डालेंगे, काली मिर्च पाउडर। इन सभी को मिक्स करेंगे और इसमें हम सॉल्ट डालेंगे। सॉल्ट कम ही डालें क्योंकि हमने सॉल्ट पहले भी डाला है। अब इन सभी को हम एक बार मिक्स करेंगे और हाफ मिनट तक फ्राई करेंगे। इसके बाद हम बॉईल की हुई macroni डाल देंगे। आप इसमें अपने अकॉर्डिंग कोई भी वेजिटेबल्स डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो या जो घर में हो। macroni डालने के बाद इन सभी को मिक्स करेंगे।
जब ये मिक्स हो जाए तब हम इसको वन मिनट तक फ्राई करेंगे। फ्लेम को हम मीडियम टू लो ही रखेंगे। अब ये अच्छे तरह से फ्राई हो चुका। अब हम इसे सर्व करेंगे। हमारी देसी स्टाइल macroni बनकर तैयार है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और हमने और भी pasta और macroni की रेसिपी शेयर की है, आप उसे भी चेक करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो please like, comment and share करें। और हमारे अगले वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हमें इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पे भी फॉलो करें। Thanks for watching.